जैसे देख पा रहा आज मेरे पास है पल्सर, बजाज की Pulsar 220 F B S six F I वाली वेरिएंट है और आज इसी के बारे में वीडियो शूट कर रहे हैं। इस वीडियो में आपको हम बताएंगे बाय the way कोई भी अगर सेंसर ख़राब होता है या फिर कोई रिले ख़राब होता है या कोई फ्यूज उड़ता है, यानी कहीं से भी कुछ अगर प्रॉब्लम आ गया, यानी आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही आपकी गाड़ी, या फिर कहीं से सेंसर ख़राब हो गया, कंप्लीट इसके फीचर्स के बारे में आपको डिटेल में बताएंगे कैसे कौन सा सेंसर वर्क करता है, कहीं से अगर प्रॉब्लम आ जाए तो किस तरह से प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो एक एक चीज़ों के बारे में बताएंगे, कैसे इसका टेम्परेचर सेंसर काम करता है, कैसे इसका ओटो सेंसर काम करता है, सेल्फ ना ले तो आपको क्या चीज़ चेक करना चाहिए और कहाँ कहाँ पे कौन कौन से फ्यूज हैं उसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बताएंगे। तो वीडियो बहुत ही interesting होगी, वीडियो में एंड तक बनी रहिए, एक एक प्रोसेस के बारे में बता देंगे। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे Channel को जरूर से जरूर subscribe करके Ball icon को press कर दीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ से हम शुरू करते हैं इसके जो सेल्फ स्टार्टर रिले है, तो यहाँ पे जैसे आपको दिखा दें इस पर एक जो तीस नंबर एम्पियर का यहाँ पे एक फ्यूज है, ये इसको अगर बाय the way यहाँ से ये उड़ जाता है, ख़राब हो जाता है, तो किस तरह से आपको प्रॉब्लम करेगी। ये देखिए यहाँ पे एक तीस नंबर का फ्यूज है, यहाँ पे सेल्फ रिले पे जो तीस नंबर का फ्यूज लग जाए, ये अगर उड़ जाता है तो क्या होगा कि हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। इग्निशन इसका ऑन कर लेते हैं, देखिए कंप्लीट चला गया लाइट, तीस नंबर का एम्पियर का फ्यूज है, कुछ काम नहीं कर रहा है। तो आपके साथ अगर इस तरह से प्रॉब्लम होता है, जब भी आपके पास इस तरह से गाड़ी आती है कि कुछ नहीं आ रहा है इसके इग्निशन में, तो इसको कुछ ना चेक करें, बैटरी टर्मिनल वगैरह चेक करने से पहले यहाँ पे तीस एम्पेयर का जो फ्यूज होता है सेल्फ रिले में उसको चेक करें। तो जैसे इस फ्यूज को लगाएंगे हमारी गाड़ी में सारा लाइट वगैरह आ जाएगा। ये देखिए अभी थोड़ा सा इग्निशन ऑफ कर लेते हैं, शॉर्ट सर्किट ना हो जाए। ये देखिए इस पर लगा दिए, अब इसके इग्निशन को ऑन करते हैं, ये देखिए सारा चीज़ आ गया। यानी आपका मीटर वगैरह में कुछ कहीं पे लाइन ना जाए तो समझ लेना है कि आपका यहाँ पे बैटरी का जो इस जगह पे एक वायर से कनेक्ट है, ये रेड कलर का, इसी से हमको लगता है बैटरी से सारा कनेक्शन जाता है। तो यहाँ पे तीस एम्पेयर का फ्यूज चेक करना है। प्लस यहाँ पे अगर आपका एबीएस का ये लाइट जो जला हुआ रहता है इस जगह पे, और आपका ब्रेकिंग सिस्टम अच्छे तरीके से काम नहीं करती, एबीएस का लाइट जला हुआ है एकदम ब्रेकिंग काम नहीं कर रही, सिर्फ नॉर्मल ब्रेकिंग काम कर रही है, तो यहाँ पे पाँच नंबर का एक फ्यूज है, पाँच फाइव एम्पियर का, ये देख पा रहे हैं यहाँ पे इस जगह पे, ये देखिए फाइव एम्पियर का फ्यूज है, इसको चेक करना है। ये उड़ जाता है तो क्या होता है कि हमारे एबीएस काम नहीं करता, पाँच एम्पियर का जो फ्यूज है। प्लस यहाँ पे एक दस एम्पियर का फ्यूज है, ये जब उड़ेगा जब कहीं पे वायरिंग शॉर्ट सर्किट होगी, एक्स्ट्रा वोल्टेज मिलना लगेगा बैटरी का। तो ब्रेकिंग के सिस्टम के रिलेटेड, और अगर आपका कहीं से शॉर्ट सर्किट है तो यहाँ पे आप चेक करेंगे दो फ्यूज। तो ये हमारा मेन फ्यूज कंप्लीट सारा चारों तरफ गया सेल्फ रिले में। पी एस फोर वाले वर्जन में ये नहीं आता था, सिर्फ BS6 में आने लगा है। और यहाँ पे इसका ये जो ब्रेकिंग का फ्यूज और यहाँ पे इसका वायरिंग का फ्यूज। अब हम बात कर लेते हैं इसके सारे फ्यूज, जो यहाँ पे इतने सारे फ्यूज दिए गए हैं वो क्यों दिए गए हैं और किसके लिए है। तो इसका एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, क्लियरली देख पा रहे हैं, आपको एकदम डिटेल में समझा देते हैं।
A B S plus E C U का यहाँ पे फ्यूज दिया है, यहाँ पे किल स्विच का फ्यूज दिया है और ये इसका लाइटिंग का फ्यूज ही है, fuel pump, relay, H T coil, main relay, electric. तो यानी कंप्लीट इसके अंदर यहाँ पे सारा है। तो कहीं से अगर इशू होता है तो आपको ये कंप्लीट ओपन करने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लेंगे क्या चीज़ का प्रॉब्लम है। अगर आपका मेन रिले काम नहीं कर रहा, सेल्फ नहीं काम कर रहा, तो इस वाले फ्यूज को चेक करेंगे यहाँ पे। और अगर फ्यूल पंप काम नहीं कर रहा तो इस वाले रिले को चेक करेंगे। लाइटिंग का अगर प्रॉब्लम है, लाइट उट नहीं जल रहा है तो यहाँ पे चेक करेंगे। किल स्विच काम नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारा जो फ्यूल मोटर चलता है हमारा किल स्विच से चलता है। जैसे इसको ऑफ पे भी रखे हैं और तो अभी इसको ऑफ है, जैसे इग्निशन को ऑन करेंगे हमारा फ्यूल पंप नहीं चलेगा। अभी देख पा रहे हैं आपको कोई साउंड सुनाई नहीं दिया। और जैसे इसके किल स्विच को ऑन करेंगे इस पर फ्यूल मोटर का सुनिएगा आप साउंड। देखिए अभी मोटर चलने लगा, यानी किल स्विच से। तो किल स्विच का अगर प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे इस जगह पे इसका किल स्विच का जो फ्यूज है ये उड़ जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट और असल ये जो सारे रिले हैं ये कैसे वर्क करता है, क्या चीज़ों के लिए ये रिले, इसके बारे में आपको प्रूफ पर प्रूफ बताएंगे। तो इस पर चार रिले दिया गया है। एक सबसे पहला जो हमारा मेन रिले जिससे सेल्फ स्टार्टिंग वगैरह वर्क करता है, ये हमारा मेन रिले है फर्स्ट नंबर पे, इस जगह पे ये मेन रिले है। दूसरा नंबर का हमारा जो है फ्यूल पंप का रिले है। जैसे हम इसको किल स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ पे खट खट से साउंड सुनाई देगी। तो यही हमारा फ्यूल पंप को वर्क करवाता है। ये देखिए, अगर आपका फ्यूल पंप नहीं चलता है, टैंक से मोटर से नहीं आता है पेट्रोल, आपको प्रूफ के तौर पर दिखाते हैं। यहाँ से इसको इस तरह से पुश करेंगे तो ये हमारा बाहर निकल आएगा। थोड़ा सा इसको निकाल लेते हैं। तो इस वाले पाइप को यहाँ से जैसे ओपन करेंगे और किल स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ से हमारा पेट्रोल निकलना चाहिए। अगर पेट्रोल नहीं निकल रहा है, हमारा फ्यूल मोटर वर्क नहीं हो रहा, तो ये दूसरे नंबर का जो रिले है इसको चेक करेंगे, ये फ्यूल पंप का रिले है। आप तीसरा नंबर का जो यहाँ पे रिले है, अभी कुछ दिनों के लिए इस तरह से यहाँ पे स्टिकर मारा गया है, यह स्टार्टर रिले है और स्टिकर उखड़ जाएगा तो आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा, बट इसलिए आपको वायरिंग देख लेना है। ये देख पा रहे हैं इस पर देखिए चार वायर का कनेक्शन है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मेन रिले है, इस पर भी चार वायर का कनेक्शन है, इस पर भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फ्यूल पंप का रिले है, इस पर भी चार, यहाँ पे देख पा रहे हैं ये भी चार वायर है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यह स्टार्टर रिले है और ये इसका भी चार वायर है, इस पर भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हेडलाइट का रिले है, प्लस यहाँ पे दिया हुआ ये हमारा प्लस वाला वायर है। तो ये चार रिले जो आपको इसके बारे में कंप्लीट समझ में आ गया होगा। ये वन ट्वेंटी फाइव सी से ऊपर की अगर बजाज की बाइक परचेज करते हैं तो उसमें आपको मिल जाएगा। जैसे बजाज पल्सर हो गया, बजाज टू ट्वेंटी हो गया, इन सब की जितनी भी ऊंचे मॉडल की गाड़ियाँ वो सब में आपको ये चार रिले देखने को मिल जाएगा। ये चार रिले बहुत ही इंपॉर्टेंट है सारे चीज़ों को वर्क करवाने के लिए। यहाँ पे एक इसकी बड़ी सी बैटरी टाइट है, बैटरी से अगर कहीं से इशू होता है तो आप बैटरी को टर्मिनल को चेक करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट और असल चीज़ बता दें, इन सारे चीज़ों का प्रॉब्लम का शॉर्ट आउट करने के लिए सबसे पहले आपको चेकअप अडाप्टर रखना बहुत ज़रूरी है। जब तक आपके पास चेकअप अडाप्टर नहीं होगा तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप नहीं निकाल पाइएगा, प्रॉब्लम का कहीं से समझ में नहीं आएगा क्या चीज़ इशू है गाड़ी में। तो सबसे पहले आपको चेकअप अडाप्टर परचेज़ कर लेना पड़ेगा और उसके बाद आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन फटाक से मिल जाएगा। अब चेकअप अडाप्टर इसमें कहाँ पे असेंबल करना है उसके बारे में आपको हम बताते हैं।
दोस्तों 220 में कुछ अलग है, इस जगह पे इसका चेकअप अडाप्टर मिलेगा, यहाँ पे बैकलाइट के पास, यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी लेना पड़ेगा। इस जगह पे इसका चेकअप अडाप्टर लगा हुआ है, तो कहीं से प्रॉब्लम होगा तो यहाँ से आप चेकअप अडाप्टर लगा के प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये रिले के बारे में आपको समझ में आ ही होगा। तो इसी तरह से BS6 के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए यहाँ पे देख पा रहे हैं BS6 की बेजिंग। तो इसी तरह से BS6 के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए। पर डे टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियो लाते रहते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.